नमस्कार, Teachers Academy online coaching institute से मैं हूं अम्बरीश शुक्ल। आज आपको मैं चार बड़ी भर्तियों के विषय में बताऊंगा। अगर आप योग्यता रखते हैं, बीएड हैं, बीटीसी पास हैं, डीएलएड हैं, डीएड हैं, या इस तरह की कोई भी प्रोग्राम आपने किया है, दो वर्षीय, चार वर्षीय, एक वर्षीय, शिक्षा से संबंधित कोई डिप्लोमा है आपका, तो चारों भर्तियों के लिए आप तैयार हो जाइए। एक एक भर्ती के विषय में पूरा स्पष्ट विवरण दूंगा। DSSSB, आप जानते हैं कि दिल्ली अधीन सेवा चयन बोर्ड के तहत ये परीक्षाएं होती हैं। कुल मिलाकर दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश जैसा एक विशेष राज्य है। यहाँ पर जो आप नौकरी करते हैं वो पूरी सुविधाएं आपको केंद्र सरकार वाली मिलती हैं और बहुत ही अच्छी नौकरी है और सबसे ज़्यादा सैलरी होती है उस ग्रेड पे पे। आप देख सकते हैं कि दस हज़ार से ज़्यादा TGT PGT शिक्षकों की भर्ती शुरू होने वाली है। इसे लेकर दिल्ली सरकार के शिक्षा निदेशालय ने खाली पड़े पदों को भरने के लिए दिल्ली अधीनस्थ कर्मचारी चयन बोर्ड को एक पत्र भेजा। दिल्ली सरकार के शिक्षा निदेशालय ने दिल्ली हाई कोर्ट को यह जानकारी दी है। शिक्षा निदेशालय ने अदालत को सूचित किया कि राष्ट्रीय राजधानी के सरकारी स्कूलों में शिक्षकों के दस हज़ार तीन सौ इकहत्तर पद जल्द ही भरे जाएंगे। हिंदुस्तान की रिपोर्ट के अनुसार दिल्ली के शिक्षा निदेशालय डीओई ने दिल्ली के हाई कोर्ट से अनुरोध किया है कि जब तक खाली पदों पर भर्तियां नहीं हो जाती तब तक गेस्ट टीचर्स को डेली वेज के आधार पर काम करने की अनुमति दी जाए। डीओई ने कहा कि पिछले साल अक्टूबर में DSSSB ने दस हज़ार पाँच सौ इक्यानवे शिक्षक पदों की भर्ती के लिए पत्र लिया, पत्र लिखा गया था, लेकिन कुछ तकनीकी कारणों के वापस आ गया। इस साल मार्च में DSSSB को दोबारा पत्र भेजा गया है। अभी सब तकनीकी गलतियों को सुधार लिया गया है। अब दस हज़ार तीन सौ इकहत्तर पदों के लिए आग्रह पत्र दिया गया है। तो आप देख सकते हैं कि मार्च में ही दिया गया है और अक्टूबर तक का समय था। अक्टूबर का समय एक महीना बाकी है, तो अक्टूबर के आखिरी तक DSSSB की प्रवक्ता और TGT, तो अकेले मैं TGT की बात बताऊं तो लगभग नौ हज़ार पद अकेले TGT के आने वाले हैं सभी विषयों को मिलाकर। और इसके लिए आपको सीटेट पास करना होगा, सीटेट की योग्यता आपको रखनी पड़ेगी। अगर अभी आप सीटेट नहीं पास हैं तो दिसंबर वाला सीटेट जल्दी से आप सब पास कर लीजिए, बहुत ही अच्छा मौका है। दूसरी खास बात है कि अगर आप बीएड नहीं भी हैं और केवल पी पीजी हैं आप, तो भी अगर आप फर्स्ट डिवीज़न आपका है, सिक्सटी परसेंट आपका पीजी में है, तो भी आपके पास बहुत अच्छा मौका है कि आप DSSSB में प्रवक्ता का फॉर्म भर सकते हैं, क्योंकि आप प्रवक्ता बनने के बाद वो आपको मौका देते हैं कि आप दो साल के अंतर्गत बीएड कर लीजिए। तो ये एक महत्वपूर्ण सूचना है मित्रों। अब मैं आपको बता दूं कि और कौन-कौन सी विज्ञप्तियां हैं जो आने वाली हैं, रिसेंट में चल रही हैं। तो हमारे यहाँ DSSSB की PGT और TGT की सभी विषय की कक्षाएं चलेंगी। जैसे ही फॉर्म आएगा सबसे पहले ऑनलाइन कोर्स हमारे द्वारा आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा, जिसमें पूरे नोट्स आपको दिए जाएंगे। First paper and second paper की पूरी कक्षाएं आपको संचालित करवाई जाएंगी। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कराया जाएगा।
साथ ही साथ टेस्ट सीरीज भी आपको दी जाएगी। और ख़ास बात यह है कि ये DSSSB की जितनी भी कक्षाएं हमारे आयोजित होंगी वो दिल्ली के शिक्षकों के द्वारा आपको करवाई जाएंगी। तो आपको चलिए दूसरी शिक्षक विज्ञप्ति के विषय में आपसे हम बात करते हैं, उसको दिखाते हैं। तो ये है दूसरी विज्ञप्ति और इस विज्ञप्ति के विषय में अभी थोड़ा सा आपको इंतजार करना पड़ सकता है। टास्क फोर्स तय करेगी शिक्षकों के पद। टास्क फोर्स में राजस्व विभाग और लोक निर्माण विभाग के अधिकारी होंगे शामिल। अशासकीय सहायता प्राप्त एडेड माध्यमिक स्कूलों शिक्षकों के खाली चालीस हजार पदों को भरना माध्यमिक शिक्षा विभाग के गले के नीचे नहीं उतर रहा है। उसे शक है विद्यार्थियों की जो संख्या कागजों पर दिखाई जा रही है वास्तविकता में उतनी है ही नहीं, और अगर इसके अनुसार पदों भर्ती हुई तो शिक्षक बिना अध्यापन कार्य के घर पर बैठे रहेंगे और शासन का अनावश्यक भरना पड़ेगा। ऐसे में सभी जिलों के टास्क फोर्स गठित कर इन स्कूलों में जमीनी हकीकत की जांच करवाई जाएगी और फिर पदों पर भर्ती होगी। इस टास्क जो है टास्क फोर्स में राजस्व विभाग, लोक निर्माण विभाग अधिकारी शामिल किए जाएंगे ताकि जांच पारदर्शी ढंग से हो सके। अभी प्रदेश में पैंतालीस सौ स्कूलों में शिक्षकों के करीब एक लाख पद पर स्वीकृत हैं और इसमें चालीस फीसदी खाली हैं। प्रमुख सचिव माध्यमिक शिक्षा आराधना शुक्ला की ओर से सभी जिलाधिकारियों को निर्देश दिए गए हैं कि यह तत्काल एडेड माध्यमिक स्कूलों की जांच के लिए टास्क फोर्स गठित करें। जिले में एक टास्क फोर्स से अधिकतम दस स्कूलों की जांच करवाएं, जिससे राजस्व विभाग व खंड विकास कार्यालय के राजपत्रित अधिकारी, लोक निर्माण विभाग एवं ग्रामीण अभियंत्रण विभाग के सहायक अभियंता के साथ साथ शिक्षा विभाग आदि की जनपद स्तरीय अधिकारी को शामिल करें। ये स्कूलों में जाकर पंजीकृत विद्यार्थियों की सापेक्ष उपस्थिति, विद्यार्थियों की संख्या, मूलभूत संसाधन और शिक्षकों के स्वीकृत पद को सापेक्ष वर्तमान तैनात शिक्षकों के ब्यौरा जुटाएंगे। तो आप अभी भूल जाइए कि TGT PGT की विज्ञप्ति आने वाली, क्योंकि ये बहुत देर लगने वाली है। साथ ही साथ आयोग गठन भी करने जा रहा है संयुक्त आयोग का, जिसमें तीनों आयोगों को गठित किया जाएगा। अगर लगातार छात्रों का दबाव बना रहा तो अक्टूबर में ये विज्ञप्ति आ सकती है, अन्यथा ये विज्ञप्ति अब दिसंबर के बाद ही आएगी। बहरहाल इसमें भी काफ़ी पद आएंगे, लगभग 10 से पंद्रह हजार पद आने तय हैं। चालीस हजार पद तो नहीं आएगा, 10 से पंद्रह हजार पद आएंगे TGT और PGT के। TGT PGT 2019 की कक्षाएं हमारे यहाँ संचालित हो रही हैं, जिसको भी प्रवेश लेना हो हमारे यहाँ प्रवेश ले सकता है। और प्रवेश लेने के लिए आपको बहुत कुछ नहीं करना है, बस आपको हमारे नंबर पर व्हाट्सएप कर देना है अपना विषय लिखकर या किस कोर्स में आप प्रवेश लेना चाहते हैं। ठीक है मित्रों, तो आपको मैं अपना नंबर बता देता हूं कि मेरा नंबर क्या है। नंबर नोट कर लीजिए, nine six two eight nine five nine two three seven. हमारा व्हाट्सएप नंबर है छियानवे अट्ठाईस पंचानवे बानवे सैंतीस। इस नंबर पर आप हमको कर दीजिए व्हाट्सएप और आपकी पूरी सहायता की जाएगी, पूरे नोट्स आपको प्रोवाइड करवाए जाएंगे। अगर आप मेरे फ्री टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तब भी आप व्हाट्सएप करिए, आपको जोड़ लिया जाएगा। चलिए आपको दिखाते हैं जो तीसरी और चौथी विज्ञप्ति है उसमें क्या होने वाला है। तो तीसरी और चौथी विज्ञप्ति के विषय में अगर बात किया जाए तो तीसरी विज्ञप्ति जो है जो है KVS की, केंद्रीय विद्यालय संगठन की विज्ञप्ति है। KVS का जो फॉर्म है वो अभी तो नहीं आने वाला, लेकिन फरवरी में आएगा। फरवरी तक आप अगर सीटेट की परीक्षा पास किए रहेंगे तो इसका फ़ायदा आपको मिल जाएगा। तो जल्दी से KVS की भी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। KVS का फॉर्म आने के बाद भी आपको हमारे यहाँ पूरी कक्षाएं मिलेंगी, उसके कॉमन पेपर की और विषयों के भी। तो KVS का फॉर्म फरवरी में आएगा, उसकी परीक्षाएं आपको मार्च से अप्रैल महीने में या मई महीने तक करवाई जाएंगी। तो ये हो गया KVS का। और फिर उसके बाद दिल्ली अधीनस्थ की बात हुई, यूपी TGT PGT की बात हुई। अब बात करेंगे प्राथमिक विद्यालय में प्राइमरी टीचर की उत्तर प्रदेश में। तो उत्तर प्रदेश प्राइमरी टीचर के जो फॉर्म है वो थोड़े से लेट आने वाले हैं। तो कुल मिलाकर 2019 में तो फॉर्म नहीं आएंगे, 2020 में जो फॉर्म आने वाले हैं वो अब गर्मियों में आ सकते हैं। गर्मियों का मतलब ये है कि छुट्टियों में, गर्मी की छुट्टियों में जब पुनः अधियाचन लिया जाएगा प्राइमरी स्कूलों में, तब उसके अकॉर्डिंग विज्ञप्ति आने वाली है। तो अगर आप जान लीजिए कि अब जो नया सत्र चालू होता है वो मार्च से चालू होता है, तो मार्च महीने की गणना करवाई जाएगी कि कितने स्टूडेंट्स हैं। मार्च महीने में गणना जो होगी उसका जो फाइनल रिपोर्ट है वो अप्रैल मई तक सौंपा जाएगा और उसके बाद ही नए सत्र के लिए फॉर्म आ सकता है। तो ये आपको टोटल डिटेल में दे रहा हूँ, एकदम सही और फैक्ट वाली डिटेल है। इसके पहले कोई भी फॉर्म आने की आशंका नहीं की जा सकती है, ना कोई संभावना ही है। प्राइमरी टीचर के लिए भी पूरी तैयारी आप हमारे यहाँ कर सकते हैं, जिसमें यूपी टेट के बैच हमारे यहाँ चल रहे हैं। यूपी टेट के बैच के प्रैक्टिस बैच में हमारे आप एडमिशन ले सकते हैं। न्यूनतम फीस में पूरी टेस्ट सीरीज पूरे नोट्स के साथ आपको एडमिशन दिया जा रहा है। तो आप इस सुनहरे मौके का फ़ायदा उठा सकते हैं। साथ ही साथ जो लोग नहीं पढ़ना चाहते हैं वो अगर हमारे टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो बस इसी नंबर पर हमको व्हाट्सएप कर दें, छियानवे अट्ठाईस पंचानवे बानवे सैंतीस। अब मित्रों एक वीडियो में बनाऊंगा जिसमें विभिन्न रिजल्टों के विषय में जानकारी आपको प्रदान करूंगा। जितने भी पेंडिंग रिजल्ट हैं, जितने भी पेंडिंग नौकरियां आपकी चल रही हैं, उसके विषय में जो भी अपडेट्स हैं मैं आपको एक वीडियो में दूंगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।